हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK quiz में। तो फ्रेंड, अभी बिहार फॉरेस्ट गार्ड के लिए एक न्यू प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है, जो टारगेट है 16 दिसंबर का, जिसमें कि हम सभी 4 प्रैक्टिस सेट को कंप्लीट कर चुके हैं और आज जो कवर करेंगे वो 5 प्रैक्टिस सेट को कवर करेंगे। तो चलिए लगाते हैं आज की इस प्रैक्टिस सेट को, देखते हैं आज की इस प्रैक्टिस सेट में कौन कितने प्रश्न को सही करते हैं और कौन कौन अपना स्कोर नीचे कमेंट बॉक्स में बताते हैं। तो चलिए आज की सेट का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पे, और फर्स्ट क्वेश्चन ये बन रहा है अपना कि मौलिक अधिकार में संशोधन करने के लिए कौन सक्षम है। चलिए क्वेश्चन फर्स्ट के लिए आप सभी राइट आंसर कीजिएगा। तो देखिए इसका राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे संसद। संसद जो है कि मौलिक अधिकार में संशोधन कर सकते हैं, यानी हम सभी डी को यहां टिक कर सकते थे संसद। देखिए अगला क्वेश्चन, अरुंधति राय किस पुस्तक की रचयिता हैं? इनमें से कौन सी पुस्तक है जो अरुंधति राय की रचयिता है? Option number A right answer रहेंगे the Ajelbera of infinite justice, ये अरुंधति राय की पुस्तक है। ऑप्शन नंबर ए यहां बिल्कुल राइट आंसर रहते आप सभी का। देखिए अगला क्वेश्चन क्या बन रहे हैं, दुनिया का सबसे पहला सीएनजी पोर्ट टर्मिनल किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो देखिए इसके राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे गुजरात में स्थापित किया जाएगा। बी को यहां बिल्कुल टिक कर सकते थे आप सभी। देखिए 16 दिसंबर को एग्जाम से आप सभी का, आप सभी को बताऊंगे 16 दिसंबर को एग्जाम से बिहार फॉरेस्ट गार्ड का बहुत ही कम समय है, 2 से 3 दिन का टाइम है आपके पास। ये 2 से 3 दिन में क्या कीजिएगा आप, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जो पढ़ें उसी को रिवीजन कीजिए, वे आपके लिए बेहतर होंगे। नया कुछ नहीं पढ़ना है अभी आप सभी को, जो पढ़ें उसी को रिवीजन कीजिए आप सभी। तो मेरा कोशिश ये रहा है कि जो आप पहले पढ़ें, जो पहले आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किए थे, कुछ क्वेश्चन उससे लिया गया है और कुछ क्वेश्चन जो कि न्यू इसमें ऐड करके आपको ये प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कर रहे हैं हम सभी, ताकि जो पहले आप पढ़ें वो कॉन्सेप्ट आप यहां से क्लियर कर सके, क्वेश्चन ना गलती करें, क्वेश्चन आपको प्रॉपर तरीके से याद हो जाए और कुछ नया क्वेश्चन आपको यहां से भी मिल जाएंगे। तो आप सभी इस प्रैक्टिस सेट को पूरा सॉल्व कीजिए। अभी मेरे ख्याल से 4 से 5 प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड करेंगे एग्जाम तक में, तो मेरे साथ आप सभी बने रहिएगा। देखिए अगला क्वेश्चन, अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर किस राज्य में अवस्थित है? देखिए ये सब क्वेश्चन आपको पहले करा दिया गया है। तो ये कहां पे है? कर्नाटक राज्य में है। अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर कर्नाटक राज्य में स्थापित है। सी बिल्कुल यहां राइट आंसर हो जाती है अपना। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? बी राइट आंसर है बिगल जुल्फा बने हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस सिख गुरु को जहांगीर ने मृत्यु दंड दिया था? तो यहां अपना ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर है गुरु अर्जुन देव। गुरु अर्जुन देव को जहांगीर ने मृत्युदंड दिया था। अगला देखिए, किसकी अनुशंसा पर भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है? देखिए इससे पहले आप सभी को यह क्वेश्चन कराया गया था, कहीं ना कहीं यह प्रैक्टिस सेट में आपको कराया गया है। बहुत सारा प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड किए हैं बिहार फॉरेस्ट गार्ड के लिए स्पेशल। तो सारा प्रैक्टिस सेट को आप एक बार रिवीजन कर लीजिए।
बी राइट आंसर है स्वर्ण सिंह रिपोर्ट की अनुशंसा पर जोड़ा गया है मौलिक कर्तव्य को। यह संविधान के भाग चार ए में रखा गया और एक अनुच्छेद इक्यावन ए में है, तो इसे आप सभी देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किस समय में राग भैरवी गायन सर्वाधिक उपयोगी माना जाता है? तो यह माना जाता है सुबह के समय में। बी राइट आंसर है। यह क्वेश्चन कराए थे आप सभी को। देखिए अगला क्वेश्चन, गोरा उपन्यास के लेखक कौन है? चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी, गोरा उपन्यास के लेखक कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। सी यहां राइट आंसर रह जाएगा आप सभी का, रविन्द्रनाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से ब्रिटिश संविधान की किस विशेषता को भारतीय संविधान में शामिल किया गया है? तो हम सभी ये कह सकते हैं कि संसदीय पद्धति की दरगाह ब्रिटिश संविधान से भारत के संविधान में लाया गया है। विधि का शासन, विधि निर्माण प्रक्रिया, ये सभी ब्रिटिश की संविधान से ब्रिटिश की संविधान से भारतीय संविधान में लाया गया है। यानी हम सभी ऑप्शन नंबर डी को यहाँ टिक कर सकते थे ये सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, छियासठवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? अमिताभ बच्चन को सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, कौटिल्य का संबंध निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय से था? तो डी राइट आंसर है तक्षशिला विश्वविद्यालय से संबंधित थे कौटिल्य, क्योंकि कौटिल्य जो थे उस समय ये वहां के शिक्षक थे। वही कौटिल्य जिसकी कुटिल नीति के कारण चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, जर्मनी और पोलैंड के बीच की सीमा रेखा क्या कहलाती है? इसे हम सभी कहते हैं हिंडनबर्ग रेखा। सी यहां हम सभी टिक कर सकते थे हिंडनबर्ग रेखा। आप सभी बताइएगा भारत और चीन के बीच कौन सी सीमा रेखा है? चलिए आंसर कीजिएगा। और आप सभी एक क्वेश्चन बताइएगा भारत और अफगानिस्तान के बीच में कौन सी सीमा रेखा है? ये दोनों क्वेश्चन बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में आप सभी जल्दी से। देखिए अगला क्वेश्चन, एक भारत श्रेष्ठ भारत किस मंत्रालय द्वारा यह कार्यक्रम शुरू किया गया? तो यह किया गया था सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा। डी राइट आंसर रहेंगे सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा। देखिए आप सभी को Science का क्वेश्चन दिया गया था, 700 एमसीक्यू का ई बुक प्रोवाइड किया गया था। अगर आप सभी डाउनलोड नहीं किए तो करके एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके एग्जाम्स में सिर्फ Science से। तो आप सभी एक बार इसे चेकआउट कर लीजिएगा। इसके अलावा हिस्ट्री का 500 एमसीक्यू भी अवेलेबल है, आप सभी इसे भी देख लीजिएगा एक बार। देखिए अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा? तो यह लिखा था गुलबदन बेगम ने लिखा था मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण। सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, संयुक्त राष्ट्र महासभा का अध्यक्ष कितनी अवधि के लिए चुना जाता है?
एक वर्ष के लिए सिर्फ चुना जाता है। क्वेश्चन क्लियर है, एक वर्ष। देखिए अगला क्वेश्चन, फोर्ट विलियम का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? चार्ल्स आयर फोर्ट विलियम के प्रथम अध्यक्ष थे। देखिए टाइम कम है आप सभी के पास, तीन दिन मात्र में समय बचा आप सभी के पास में, तीन दिन में जो कर सकते हैं आप सभी। वित्तीय वर्ष 2019 से 20 में भारत को सबसे अधिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश किस देश से प्राप्त हुआ है? तो ये सबसे अधिक विदेशी निवेश जो प्राप्त हुआ है वह सिंगापुर से प्राप्त हुआ है। वे बिल्कुल यहाँ राइट आंसर हो जाते हैं अपना। अगला क्वेश्चन देखिए, चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? आपसे को बताऊंगे चंपारण सत्याग्रह महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाया गया था। ये किसानों के लिए था चंपारण सत्याग्रह, ये 1917 में हुआ था। देखिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी शीत महासागरीय जलधारा नहीं है? और आप सभी को एक इंपॉर्टेंट बात बताते हैं, जब आप सभी क्वेश्चन को टिक कीजिएगा, क्वेश्चन पढ़िएगा तो एक बात ध्यान में रखिएगा, सत्य और असत्य पे फोकस कीजिएगा आप सभी। इसके कारण क्वेश्चन गलती होता है, बहुत सारे स्टूडेंट गलती करते हैं क्वेश्चंस को, तो ध्यान दीजिएगा आप सभी। गुलहास ये शीत महासागरीय जलधारा नहीं है, बल्कि ये एक गर्म जलधारा है। अगला क्वेश्चन देखिए, संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? किसने किया था? जयप्रकाश नारायण ने किया था। अगला क्वेश्चन देखिए, किसने बताया था कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है? चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी, किसने बताया था? आर्यभट्ट ने बताया था। आर्यभट्ट गुप्तकालीन एक खगोल शास्त्र था। अगला क्वेश्चन देखिए, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किनकी रचना है? चार्ल्स डार्विन की रचना है। किसकी रचना है? चार्ल्स डार्विन की रचना है। एक को टिक कर सकते थे हम सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का भारत में कौन सा स्थान है? बारहवां स्थान है। अगला क्वेश्चन देखिए, बिंदुसार का संबंध किस राजवंश से है? बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र थे, ये मौर्य वंश से संबंधित हैं बिंदुसार। अगला क्वेश्चन देखिए, रणजी ट्रॉफी 2020 का विजेता रहा? सौराष्ट्र रहा था 2020 का विजेता। क्लियर है? एक बार आप सभी सभी राज्य के मुख्यमंत्री और राज्यपाल को याद कर लीजिएगा, क्योंकि एक क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। देवव्यास उपन्यास के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं शरद चंद्र चटर्जी। देखिए अगला क्वेश्चन, द्वितीय विश्व युद्ध के समय भारत में कौन सा आंदोलन चलाया गया? चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी क्वेश्चन नंबर 28 के लिए, कौन सा आंदोलन चलाया गया था?
भारत छोड़ो आंदोलन चलाया गया था। सी को यहां टिक कर सकते थे हम सभी, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत उन्नीस सौ उनचालीस में हुई थी और भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में चलाया गया था, 1942 में। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तर कोरिया तथा दक्षिण कोरिया के बीच स्थित सीमा रेखा किस नाम से जानी जाती है? तो बी राइट आंसर रहेंगे 38वीं समानांतर रेखा के नाम से जानते हैं उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच की सीमा रेखा को। क्वेश्चन क्लियर है, बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो डी राइट आंसर रहेंगे लॉर्ड केनिंग। ये भारत के अंतिम गवर्नर जनरल हुए तथा प्रथम वाइसराय हुए थे ये। लॉर्ड माउंटबेटन ये अंतिम वाइसराय हुए तथा स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल हुए थे लॉर्ड माउंटबेटन। देखिए अगला क्वेश्चन Science से है, ट्रिपल वैक्सीन डीपीटी में कौन सा एक नहीं होता है? तो नहीं होता है, पीलिया नहीं होता है ट्रिपल वैक्सीन में। बी राइट आंसर है, पीलिया नहीं रहता है, जबकि जितने ऑप्शन है सभी मौजूद होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ठोस कणों के संदर्भ में निम्न में से क्या सही है? ये व्यवस्थित तरीके से विन्यासित होते हैं। सी राइट आंसर रहेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से बेकिंग सोडा कौन है? चलिए आंसर कीजिएगा, इनमें से बेकिंग सोडा कौन है? सोडियम बाइकार्बोनेट ये बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं है? सही नहीं है, ये एक बंद तंत्र होता है, ये सही नहीं है पारिस्थितिकी तंत्र के संबंध में। सही क्या है? इसकी अपनी उत्पादकता होती है, ये एक प्राकृतिक संसाधन तंत्र होता है, ये एक कार्यशील इकाई होता है। सही क्या नहीं है? ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन, हीलियम की खोज किसने की? लोकयर ने हीलियम की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, एक एलिमेंट के एलोट्रोप्स की भौतिक विशेषताएं भिन्न होती है क्योंकि उनके परमाणु की संरचना भिन्न होती है। डी राइट आंसर है। क्वेश्चन क्लियर है, परमाणु की संरचना क्या होती है? भिन्न होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, लोहा निकेल पृथ्वी के किस भाग का प्रमुख घटक माना जाता है? चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी, लोहा निकेल पृथ्वी के किस भाग का प्रमुख घटक माना जाता है? तो हम सभी कह सकते हैं क्रोड भाग का प्रमुख घटक माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र में एक टिकाऊ जैव समूह कहलाता है।
तो इसे कहते हैं संक्रमण, जिसे इकोटोन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है? कौन सा रोग होता है? Beri beri. D right answer है क्वेश्चन के लिए रही, विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, जिसका रासायनिक नाम थायमिन है। अगला क्वेश्चन देखिए, अल्फा कण इसका द्रव्यमान हीलियम के अणु के बराबर होता है, इसके आवेश बराबर होती है दो प्रोटॉन के बराबर होती है, इसके आवेश दो प्रोटॉन के बराबर होती है। सी को यहां टिक कर सकते थे हम सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, सतत एवं अस्थायी विकास किस प्रकार की अवधारणा से संबंध रखता है? तो सी राइट आंसर है नवनियतिवाद अवधारणा से संबंध रखता है सतत एवं अस्थायी विकास। क्वेश्चन क्लियर है, नवनियतिवाद अवधारणा से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा द्रव अनुचुंबकीय पदार्थ है? एल्युमिनियम अनुचुंबकीय पदार्थ है। Option number A right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, कवक और शैवाल की परस्पर संबंध से एक नया पादप वर्ग बनता है जिसे कहते हैं लाइकेन कहा जाता है इसे। यहां सी को हम सभी टिक कर सकते थे, लाइकेन। अगला क्वेश्चन देखिए, पर्यावरण एक अविभाज्य समशिष्ट है, समशिष्ट की जगह यहाँ पे जिसकी रचना होती है। डी राइट आंसर है भौतिक, जैविक एवं सांस्कृतिक तत्वों वाले पारस्परिक क्रिया तंत्रों से होती है। डी यहां बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? डी राइट आंसर है हेनरी बेकुरल ने रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, वो धातु विद्युत की कुचालक होती है क्योंकि, तो हम सभी जानते हैं कि वो धातु विद्युत की कुचालक क्यों होती है, क्योंकि उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, इसीलिए वो धातु विद्युत की कुचालक होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, 1948 में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? 1948 कर लीजिएगा, 1948 में गठित, तो इसके अध्यक्ष थे होमी जहांगीर भाभा, करना है यहाँ पे होमी जहांगीर भाभा थे। अगला क्वेश्चन देखिए, एक तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 284 है तो तत्व का नाम है, तो इसे हम सभी सिलिकॉन कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, जैव उपचारण से तात्पर्य है। ए राइट आंसर है जीवों द्वारा पर्यावरण से विषैले पदार्थ का निष्कासन। अगला क्वेश्चन देखिए, सापेक्षता का सिद्धांत दिया था।
आइंस्टीन ने सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। अगला क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? पानी बनेगा हाइड्रोजन को जलाने से। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ पे है? बंगलुरु में है। Option number A right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, मोटर कार में पक्ष दृश्य के लिए कौन सा दर्पण का उपयोग होता है? चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी, कौन सा दर्पण का उपयोग करते हैं? उत्तल दर्पण का। क्वेश्चन क्लियर है, डी राइट आंसर रहेंगे, भुलाइएगा नहीं, उत्तल दर्पण। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्रहों की गति के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये किसने किया था? केपलर ने ग्रहों की गति के नियम का प्रतिपादन किया था। ए राइट आंसर रहेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, पीयूष ग्रंथि कहां पर स्थित होता है? तो ये कहां पे होता है? मस्तिष्क में होता है। पीयूष ग्रंथि सबसे छोटी ग्रंथि होती है, पर यह कहां पर रहती है? मस्तिष्क में रहती है। क्वेश्चन क्लियर है, सी राइट आंसर रहेंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही। आज की सेट में 55 क्वेश्चन को कवर किए। आज के सेट कैसा लगा आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज का सेट अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। तो जाते जाते आप सभी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जिस प्रकार से अपना प्यार आप सभी दे रहे Yuvashakti GK quiz को, उसी प्रकार से अपना प्यार बनाए रखिएगा आप सभी। तो जो भी साथी टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन नहीं किए हुए सभी टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हुए, अन्यथा आप सभी डायरेक्ट सर्च करके जुड़ सकते हैं युवा शक्ति बिहार। युवा शक्ति बिहार टेलीग्राम का नाम है। टेलीग्राम पहले प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए, उसके बाद आप सभी टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन कीजिए। तो चलिए मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ाई आप सभी करते रहिएगा क्योंकि टाइम आपके पास बहुत ही कम है। जय हिंद।